नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि अलबेंडाजोल टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है अलबेंदा जोल टाबलेट को कैसे लेना चाहिए और अलबेंदा जोल टाबलेट की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे की अलबेंदा जोल टाबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए अल्बेंडा जोल एक सॉल्ट नेम है अल्बेंडा जोल टैबलेट को बैंडी, नोवोरम और जेंटेल आदी ब्रैंड नेम से भी जाना जाता है अल्बेंडा जोल टैबलेट का उप्योग पेट में कीडो को मारने के लिए किया जाता है अल्बेंडा जोल टैबलेट पेट में कीडो को मार कर और स्टूल के जरीए पेट के कीडो को शरीर से बाहर निकालने में मदद करती है पेट में कीडो की समस्या सबसे अधिक बच्चों में होती है बच्चों के पेट में कीडे होना एक सामान्य बात है लेकिन पेट में कीडे बड़ो को भी या किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकते हैं। पेट के कीडे जीवित रहने के लिए भोजन से ग्लुकोज, विटामिन्स, मिनरल्स और एनलजी सोख लेते हैं। और पेट में कीडे होने पर व्यक्ति को खाया पिया अच्छी तरह से नही जिसकी वज़से शरीर में कमजोरी होना, वजन का कम होना, पेट में दर्ध होना और भूख कम लगना आदी लक्षन पेट में कीडे होने पर हो सकते हैं। पेट में कीडो की जाच करने के लिए डॉक्टर स्टूल टेस्ट करवा सकता है। स्टूल टेस्ट की मदद से यहां आसानी से पता लगाया जा सकता है कि आपको पेट में कीडो की समस्या है या नहीं। उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, भूप कम होना और तवचा पर खुजली होना आदी साइड इफेक्ट्स अलबेंडाजोल टेबलेट की वज़र से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि अलबेंडाजोल टेबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। अलबेंडाजोल टेबलेट को फैटी भोजन करने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है। फैटी भोजन का मतलब है कि जिसमें फैट का लेवल ज्यादा हो जैसे दूद, घी, अंडे आदी। आम तोर पर बारा वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर पेट के कीडों को साफ करने के लिए अलबेंडाजोल 400MG टेबलेट की एक टेबलेट को केवल एक ही बार लेने की सला देते हैं। पेट में कीडों की समस्या ज्यादा गंभीर होने पर डॉक्तर दो सप्ता बाद अलबेंडाजोल टेबलेट को दोबारा भी लेने की सला दे सकता है। अल्बेंडा जोल टैबलेट को लेने से पहले आपको अल्बेंडा जोल टैबलेट को मुझ में अच्छी तरह चबा लेना चाहिए। उसके बाद एक गिलास दूद या एक गिलास पानी पीना चाहिए। अलबेंडा जोल टैबलेट की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि अलबेंडा जोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लिवर की कोई गंबीर बीमारी होने पर और शरीर में खून की कमी बहुत ज्यादा होने पर अलबेंडा जोल टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। की सला के बिना नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका अलबेंडा जोल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं